हेलो सुडेंट्स वेलकम चैनल कॉम स्कॉलर देखिए आज हम इस वीडियो लेक्चर में फानाइश स्टेटमेंट और कंपनीज की प्रेटिकल कॉशन करने जा रहे हैं जो कि एक्जाम में आपके मॉस्ट लाइक्री जो कॉशन से हैं मैं आपको वही लिमिटेट कॉशन करा रहा हूं बाकि आपके पास जो भी बुक्स अवेलेबल हैं बीकॉम मैंने से बीकॉम पर करामगी तो आप उसमें से अपने जो प्रेटिस कॉशन से वह उसको आप ज़रू करना राइट सो देखिए कॉशन परते हैं देख पोलिंगी तरहले का है दुटक मैंने फेले ईकॉमले कॉमपणे नहीं से लिए देजर्विक exactly प्ल тяж जोच कहला है अनुगंते कंतरो प्रल यहम्यान फाल फॉर्पा ऑनों मुबूच्टों दुटक माइट einen किपशों आपको। में हमको देखिए एड्जिस्में अक्षे से पढ़ने हैं अजिस्में देखिए इस्टोक इन ट्रेड ऑन इस डेट कितना है तो लाक थाउजन एट मेंज आपको क्लोजिंग दिया हुए है अच्छा मैंने आपर यह 31 मार्च 2023 कर दिया है तो इसको भी आप 23 ही लेकिनी चलना आपके पास 150,000 अगर आपको देखिए वैसे तो क्या आपने ट्वाइल से पढ़ा हुए है और देखिए मैं आपको जो भी बता रहा हुए हैं यहां पर बिकोज आपको आपको जो है एकांटिंग से तरीके से फॉलो करना है तो मैं चाहूँगा कि जो भी एडिशन इंपर जब भी गीवन हो तो अब जिस आइटम पे हो उस पर आप टिक कर लो जैसे देखिए यह स्टोक पे है तो स्टोक पर आप टिक कर लो ताकि आप जब आप एंट्री करोगे तो आप पर मिस्टेक नहीं होगी देन लिखा हुए डेप्रिशेशन है प्लांटेर मेशनर पे पर 4,000 प्रोवाइड 4,000 डेटर्स और दोट्फुल डेट्स तो यह देखिए बैड डेट है आपका डेटर सेदेर और एक ट्रेड डेटर होगे आपका और एक प्रोविजन पर दोट्फुल डेटर आप भी बना होगा है वह मैंने टिक कर दिया हुए देन इंकम टेक्स डिविदें 25% आफ्टर दी बैलेंशीट पर दी यह देखिए कर एक हबा कि बहुड डेटर ने जो है प्रोपोस्ट यानि की डिविदें को प्रोपोस किया है कितना डेटर इस 25% 25% अब 25% अब 25% अब गरेंट प्रोफिट बट कभ यह प्रोपोस्ट देटर आट दी अड अ है किया कंपरी इस प्रपोस किया तो हम इसका हम कुछ टिर्पेनन नहीं करेंग बिकश्य अगर क्या होता है और कंपरी को पर वह लईावटे किट हो जाती है बड़ यहां पर यहां पर यहां पर सिद्रेटर में प्रपोस्ट किया नहीं है तो इस अभी है रिजेवल्एशन प्रिप्टी थाउजन एकविटीचे प्रिप्रीच पूर्ली पेड़ाइब और थ्राइस गिविए पर आपको देश नें कंप्रीच जो यह 10 पर से नेर्फ पर फिट ट्रांस जन्रेश में ठांस हो रही है देखिए आपको पता है आपको कुछी डिप्पिकट क्षुचन है नहीं आपने के बात आपको स्टेट्मे में परिह लिएस देनर आना है यह इक एक आपको बहुत द्हां से देखना है इसकी फवेडिंग कहां कहा रही है पहले हम आते है notes to account में, देखिए notes to account में देखिए, फिर से बहुत notes to account में पहले आप जैसे share क्यावाट टेक होगे, इसके बाद reserve and supplies, then आपसके बाद current diabetes, long term liabilities, fixed assets, current assets, cash and cash equivalent, ठीक है, ये तो आपको जो मैंने आप लिए six items तक लिखे दे, ये आपके basically जो है balance sheet वा ले जो लिख effect होते हैं, right, then revenue operation that is sales given आपको, other income, changes in inventory, employer benefit expenses, depreciation and amortization, other expenses, ये सब आपके, right, चले इसका one-way-one discuss करते हैं, पहले हम discuss करते हैं, first point, यानि कि stock in trade आपको given है, 31st of March के amount of rupees 2 lakh, तो देखिए, इसका effect कहाँ पर राएगा, आपका stock in trade में आपका effect कहाँ होते हैं, देखिए, दो जगह आ amount है कहाँ का, that is 2 lakh, right, इसके बाद फिर हम देखिए, offering और closing, जब हम आपको याद होगा, भी हम trading account बनाते हैं, तो उसमें हम लिखते हैं, आपको याद होगा, trading account जब हम बनाते थे, तो हो यहांपर क्या लिखते था हम अमेशां कलिकते होसा यह यहां लिखते हैं और पिक तोब फ्रचेश्ट इंब टाटश अ किताए कि publiक है कि यहां पर तो आताए है यहां पको अफ्रबड़ इसका पास लोसपन एंप राइट और यह ग्रोस प्रफिट आपका जो पी एंड एकाउंट में वह ट्रांसफर हो जाता था ऐसी करता थे तो आपको वही ट्रीफ में करने है बस आप यहां पर क्या है आपका अपका अक्टेस वाला फोलो करना है तो उसके गोटिंग करना आपको और कुछ नहीं है तो इस का अपर यह पर आएगा एक तो देखें आपको यहां पर आएगा आपका आएगा बलेशीट में और एक आपका trading account में जाना वाला है तो देखें यहां पर देखें सोलीशन क्या आपको तो यहां पर भी देखिये अपनी नेगेटिव हो गया ओपने माने इस प्लोजिंग नेगेटिव हो गया अच्छा सब्सक्राइब यहां पर हम क्या कर रहे है अपको याद होगा अभी ट्रेडिंग आउंट मैं नहीं बनाया था तो इसमीं का अगारत हम नेगरए हैं डिएबीट से क्रेड़ जा रहे है मतलब क्या है हम देखने है कि हमने अबाद जो एडिशनल हमने कितने परचेस किये हमने एडिशनल कितने कि जाए कि क्लोजिंग ज्याद है इसका मला क्या हो तब भी तो जाद होगा ठीक है तो इसको हम उसको एफेक्ट लेंगे चलेंगे तो चेंज इन्वेंटरी कितने इन नेगेटिव है यानि कि सेल्स कम हुए तिरसे तो वह नेगेटिव पचासर आगया तो यहाँ पर आगया आपका इस वन तो दिखिए इंवेंटरी यहां पर लग दिया हमाने दो लाग रुपह है परस्ट एंट्री होगी ना कम टू दे सगिंड पार्ट डेप्रेशिट के प्लेंटर मेंशनरी 12% फनीचर 10% कंपेटर सफरे 20% तो दिखिए इसका एफेट कहां जाएगा पहला पहला जो एफेट लेए उसमें सब्सक्राइब तो दिखिए आपर हमने का आपका कहा आएगा अधर एक्समेंस साल चलाएगा डेप्रेशिशन इस वान फरनीचर इतना इतना तो अपर यह हो गया अब इसका फैर दिखिए आपर आपका जब आप बैलेंशीर का देखिए नोट से कांट जो आ अब आपका जो है आपका जो है इस यह आ गया तो यह आपका टोल टेंजिवल एसे पर डेप्रेशिन यह हो गया और यह अमॉर्टाइज़ेशन हो गया तो टोल अमांट यह हो गया राइट जैन रड़ बना देखिए फर्दर जो बैडड गीवन आपको कितना चार दर परफिजर मना रखा है कंप्पनी में पहले सही प्रफिजर रखा होगा है तो छ Hill currently बहुंते इतना के साठेड़् यहां तो यह गीवन आपको साटे चेजर मरें गया और चार जो इसनों जू गया तो यह अमांट कितना बज गया आपका टोटर डेटर का पुर्टी सेवन थाजन फैफंड प्रफिट डेटर का मांट कितना उसमें से बैटर मैंट कर दिया जो फर्दर आपको इनने की जो एडिशन फैल वह और भाकि जो धार था उसका अपने प्रविजन अपने आपको एडिक्शन बनाना पड़ा तो वह मानेश करना पड़ा तो यह तो यह था होगा अब देखें अभी कितना बनाया आपने ज़ए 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 लगाई तो आपके ज़ए ज़ए यहाँ पर वह बात भी प्रोफिजन, इसको और में देखते हैं, फॉर्थ पॉंट को, फिफ्फ पॉंट को इक रिलिमेंस है नहीं, सिक्स देखिए, इसको कुछ है नहीं, आपका फाइपरसंन एकविटी है तो इसको कुछ दिकत नहीं है, अब आपको क्या करना है balance sheet में यहाँ पर देखिए पहले आप debit साट पकड़ लेजिए और इसके पड़ एंट्री कर तुछ लाएं अप्रिंग स्टोक हो चुका है यह देखिए purchases of closing stock यहाँ पर जब balance sheet बनाओ गए तो यहाँ पर देखिए purchases of closing stock कितना आएगा 382 है 3,82 यह amount लिख दिया और उसमें साब का कुछ purchase return वह कितना 10,000 रुप एगा तो वह मैंने minus कर दिया इसके बाद आपका यह भी हो गया यह भी हो गया अब salaries पहेंगे salaries again आपका आपके पास है rent, rent का आपका जागा other expense में चला जागा तो आपका यहाँ इसके बाद आपका ट्रेट expense से ही आपका 11,000 आपका यहाँ आजागा इसके बाद rent हो गया आपका ट्रेट expense हो गया cash भी हो गया बिल्स रिवेबल current asset आपकी तो आप इसको यहाँ लिख दो कि current asset में आपका इस वन 14,000 आपके में पर आगया यह भी हो गया अब discount allowed कि हमने किसको discount allowed किया है यह हमारा expense में चला जागा तो यहाँ पर देखे other expenses में इसको एक्विटी शेर केविटल आपका पांसलाग रुपे की तो देखिए यहाँ पर में लिख दिया इसको equity share capital फाइव लाग रुपीज यह यहाँ लिख दिया हमने इसके बाद discount अब discount रसीव हुए तो यह अधर इंकम में चला रहाएगा अधर इंकम सब्सक्राइब यह भी हो गया कि opening जो आपको profit given है वह कितने पिछे साल का profit था ठीक है पिछे साल closing था इस साल का अब आपर को जाएगगा तो इस साल का Profit करता है तो इसके बाद जर्णलिज अब एटी टू थाउजन ऑपरिंग बिलंस है वह देखिए यह रहा एटी टू थाउजन यह भी हो गया प्रोफ जम्राण का था बिल्स पेवल अपकी है करेंट रिविटीज थे ब्याग्या टोटल अमाउंट हो गया है यह भी हो गया तो अब देखिए अब सारे एंट्री जो चुकिये है आप सब को क्या करना वो क्लोज करना है तो जितने भी नोट्स यहां पर क्या होगा करेंट यह प्रोफिट आपको जितने भी फिगर्स आपने लिखी हुए ना तो करेंटे का प्रोफिट आप बगानेंगा जब आप बनाऊंगा फैनल देखिए आपकी यह सारी आपकी फैनल पींड़ स्टेट में है रेविनी फोप्रेशन यह हो गया अ इसमेंस आप सारे खच्चे मानेस करोगे आपका अपका इमांट टोटल एक्सपेंशी आ रेगा तो करेंटे का प्रोफिट कितना वर्चा है देट तेट इस फाइवलाग सेमिट थाज़न उसमेंस और इसका जो तैंपर्सेंट अपरशन घ्राइब आपके पास आपके पास इसमें से यह अमांट आपका यहां पर एड़ बैग हो जागा तो जनले तो का पर फिडियो का टोटल आपका रेज़व कितना बना 6,22,500 तो यह क्लोज हो गया करने अलाइब इसका फैनल फिगर यह आगी फिक्स एसर की डिपरेशन की वेली यह आगी इसका पर आपको सार एक सार फाइल फिगर ना है यहां पर आपको बस कोपीपेस करना है यह दिखिए चेन इंगर्टिव में था इंप्ले बनिफर एकस्पेंस निचम मैंने टोटल मारा उठा लिया टोटल डेप्रिसेशन एमांट मायं हुथा लिया एकस्पेंस अधर आपको प्रोपेस्टेक्स था आपको यह तो वो मालाश करेंगे तो आपका आपका आपको पता यह हाओ टू EPS and diluted EPS, that's it, इसके बाद आपके यहाँ उपर आके balance sheet भी लिखने हैं आपको, तो दिखें शेर का भी लिखेता है, this one, रिजन सब्रास आपका यह हो गया, current लेटी होगी, यह होगी, total हमाट यह हो गया, तो total लेटी हो गया, ते टैंजर का total लेटी हो गया, non-tangel लेटी हो गया, यह होगी आपकी non-current asset, current asset में cash and cash equivalent हो गया आपका, right & आपके जो जो छोटे मत और current asset थे जो मैं अभी नीचे लिखेते, तो लग वो ली थी, right, यह आपका actually current asset है, यह आपका cash and cash equivalent है, टोटल यह हो गया, सबका टोटल यह हो गया, अपी यह चप्टर आपका स्कोरिंग बन सकता है, अगर आपको अच्छे चप्टर करके जाओगे, बिकोज यह आपने ओरी ट्वेशन वे बढ़ा हुआ है, आप यह समदो कि आपके बदर आपके बस थोटे रीपरेश हो रहे हैं, एडिशन बहुत माइनर है, तो जहां हम एडिशन के रिक्वार्मेंट होगी, वहाँ पर आपका फोकॉस अच्छे से हम कर देंगे, राइट, छिलिए, now moving to question number eight, so दिखे है आपको यह, is the opening store given, purchase of raw material given, sales given, sales return, raw material purchase return given, then manufacturing expenses, bank loan, salaries, debtors remunition, प्रविजन उट्रीच इंट यहां पर आपको इंटी तथे लिए लेंगे कि और दी पेट कर चुकी है प्रिट अब आपको यह ग्यूइन अलाइक अपको लास्टियार का प्रिलेंगे एक्सपेंसी आपके अपकी अपकी आखेट बन जागी केशेट बैंक, पैट डैट, प्रविवेसर वर्ट, डाटफॉल डैट, 40,000, एक्विटीशे के विटिक गिविट आपको 10 लाका, में हम पढ़ने हमें एडिशन परमिशन, तो देखिए आपको एक तो क्रोजिंग स्टोक गिविट आने के 2 लाका, तो पहले ओप्रिंग स्टो यह रहा और यह रहा, इसमें हमें एडिशन परमिशन परमिशन है, देखिए यहां पर आपके डैटर्स पर आपको यह भी गिवन आपको, इस इन दोनों पर एडिशन परमिशन है, तो देखे इसका इफट आपको प्रांटर में भी आएगा और कहां पर आवगा पट्चेस इसमें आगा तो वहां से कहां इसको मैनेस करेंगे तो देन बैंक रोण रेस किया कितने अगा देशन बैंक रोण अपर कुछ दिया वा है नहीं कुछ निए गिवर है नहीं बैंक लोण होगा अमाउंट तो गिवर होगा कि कंपनी ने कितने का लोण लिया हुए यह रहा 12 परेसेंट लोण इस पर एजस्टमेंट है इसके बाद राइट अफ की अपर इनमें इसका वैसे कुछ कुछ करना तो है नहीं हमें राइट फिंगने चाहरे हैं बेकुली देन बॉडव डेकरेस ने रेक्रिमेंड किया पे नहीं किया राकिमेंड किया यनकि यह कौंछ आ रिम ने अपको प्रपोस और प्रपोस का तो हम कुछ करते है ने बिकोज उसका कुछ नेूर पेटे का ब्याएगा नी देन देर वस नेदेर आप्लिंग स्टोग और रो मेटरियल नौर क्लोजिंग स्टोग और रो मेटरियल इसके पॉइंट के भी को रिलेमिस नहीं है नेटर्स ने पच पांच जार रुद दिया जो की हूँ अटेंड बोर डेक्टर्स मीटिंग बटन अंटर दे कंपनी को अधिकत ने बड़ी तो एक्समेंस हाई कंपनी के लिए देन अमटराइज केपिटल हुआ एक लाग बीजा रुपे का देस यानी के बार लाग रुपे का मैनिफेट्रिंग इस्पेंस भी इंकूड है दो अलाग रुपे का और नेट जनल इसवर में हम जो है कर दोग कर दोगा रिकाँ का हगा एक तो आपको सार इन्वंडरी जे माई राग आप रहाएगा है इनुजन से मेरे कहां पर लिखाए यह मैने प इसमें लिखाया के नामसका है जो हम बेलाइजव बड़नेंगे यह उसकी अमाउंट है में पे ऐसू लिखेंग आपर लिख अधे रइट सेकें एगिंट से हैं या होगी आपका है बिल्डिंग है प्रांट एन मेशिन पर एंड उस पर तो देखिए हाप़ क्या करना आपको जपेसेजिंग अलना है अच्छा डपेसे मैंने कहसेंगा और देखिन आपको यह रहा प्रांट एन मेशिन की वैले कितने लाग इवन है that is 15 लाग इवन है बागी पचाज़ार में कहा सल आया क्योंकि मुझे पता था कि पचाज़ार में कुछ नहीं पड़ा था कि वह रोंगली कहा पर कर दी या वह देवेट कर देवेट करें तो यह मचिनरी के वैली में एड हो जाएगा तो मैंने टोटल वैली लि यहां पर दीखिए है तो यह तो यह तो आपकी बैलें शीट में फिगर जाएगी ओवर रोल ठीक है लेकिन इसका पीडल में जाएगा पीडल में खर्चब में जाएगा तो यहां पर दीखिए है इस वन विल्डेंब कितना है दोन एकल करके मांट कितना है एक लाग असी है तो यह वांट भी हो गया दैन प्रविशंप टैक्स हीदा हम दिखिए जब करण्ट एक अएगा प्रविट्ट प्रविशंप डाकर तो परसंट ओन डैटर्स तो देकिए आपको पांच राग पा चालीज़र का प्रविशंप में रखा था खर्च हुआ सिफ 10,000 रुबे यानि कि कंपनी के पास तो यह तीज़र सेव हो गए तो देखिए वो नेगेटिव आजाएगा आपका यहां देखिए स्वारी यह इस सार का व्जय था इतना प्रविशन था यानि कि 30 आपके नेगेटिव नेगेटिव चलाए बच गए हम लेके रहे expenses में और इतने एक्सपेंस आपके बच गए और इसका इफेट में इफेट कहा होगा बैलेशीट में जाएगा तो बैलेशीट में देखिए आपड़ डेटर्स के ते पांस लाग रुपे के प्रोविजिन के ते अंदर जार रुपेगा टूटल बेकित होगी चाहलाग यह भी हो गया आपका फिफ्ट पॉइंट मेशिनरी चली दो होगी हमारा बट इसको पर्चेस में समानस करेंगे तो देखिए परचेस अमांट अपका हम पर कहां था यह रहा इस तालेश अचाहिए इस में सिद्टन हो गया इतना प्लांटर मेशिन से हमने इसको क्रेटिट कर दिया तो टोटल अपकी कोस्ट ओफ्रमेटर कितने रहेगी चालीस लाग वीज़ार उर्भी आइट तो यह भी होगा आपका बैंक लोन रेज किया कितना एक टूपर दोजार एकिस को कितने अगा हुआ था यह बैंक लोन रेज हुआ था लेकिन वह मेंडल अब दीर लेकिन छे मिने कितना है का 12,000 तो यह आगा फानेस कोस्ट बाकिस का फेट कहन रहेगा बैलनेशीट में तो बैलनेशीट में हमारे देखिए इतने का यह लोन हो गया और यह अंट्रस्ट हो गया हमारा यह पॉइंट भी हो गया पिर लयुक्त को राइट अ अ तुर यह हम कुछ करेंगे नहीं तो करेंगे कर दिकत नहीं तो बैसे हम तो यह इक लाग भी जारशेर्स हैं तो इसको हम शेर्र कैपिटल मिले का यह अंपर देखिए बार लाग के यह होगी आपका और इश्यू के इतने हुए एक लाग के साफ से दस लाग के साफ से टोटल हम यह दस लाग ही लिखेंगे से मैंनेफेट्रियिटृट्मेंगे इनकाल के इसको हम विट लाग करें कि नेकाल्यां के लिकाना dumbbell देएर पिए C यह लिखेंगे रिखेंगे का इमप्लाई ड्राग उपे। Two लॉपर मनेफेट्रिब से म्मार घ्रियाud दो लाग रुपे और उसको मैंनेमफेक्ष्चन एक्सेस को मैनस कर देंगे 21,000 अपको गिवन था यह नेगेटिव आ गया और फीज साथ जार फिलन एक्समेंस चार जार यह तीन लग 30,000 हो गया आपका और यह पांच जार अपका शेल से से मैंस कर देंगा यह मांट आपका कैस अपका एक इवन है एडवांस टेक्स आपको आपको गिवन है तो यहां पर आगा टोटल करन टेस्ट के पर लिए हो गया अब यह तो हमने देखे लिए अभी सारा ट्रेग अपको गिवन है कितने एक लाग 6,000 के बीस पे अब यहां देखे लास एक प्रोफिल के तो तो टेन लाग 10,000 के लाग 10,000 के अब यहां पर आपको क्यासा निकल आपको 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 पर दीखें इंटरविधी बीपर दिया तो यहां पर आपकी प्रॉफिट आ जाएगा तो दिखें करण्टे को पर किसें तीन साथ हम जब शार साथ परशने का लाएंगा आपका प्रॉफिट्स ने का लेंगा आपका फाली के आपका तोल आपका टोटल अमाट अगया रिजए सर्प्लस क देन वासे तो ही कि आपका प्रोफिट लॉस्टेट में दिए आपके सेल्स वैल्य हो गई अधर इंकम कुछ है नहीं टॉटल इंकम यह हो गई पच्छेज और स्टोकिन डेड़ा आपका यह हो गया यह टोटल अधिया मैं इस अधिक आपटल डिया टोटल एक्सपेंस करेंट अधिस वन इस पर टेक्स कतना दोलाइश तारह जरका प्रॉफिट अधिक हो गया एंड बेसिक एंड प्रेटिट है इस हो गया था एक राइट सो क्लास आज हमने बहुत ही बेसी कोशन कि आपको रिवाइज हो जाए कि फानेसर स्ट्वेंट कंप्रेंज में चली मिहाई क्या आपका और डी प्रता लिए कि आपको ट्वाइस वन आपने क्या पढ़ था वही सवे उसे एडवांस कुशन है अल्राइट सो सुदेंस आइव यह वेन शुद वेरी वेल थैंक्यू